तो गुरु कैसे हैं आप लोग? Pehredar season 5 का पार्ट वन कल रात prime play पे रिलीज हो गया। पार्ट वन में देख कर आ रहा हूँ। देखिए दोस्तों, पार्ट वन में चार एपिसोड देखने को मिले हैं। पूरी सीरीज की टाइम ड्यूरेशन एक घंटा अठारह मिनट का है। बात कर ली स्टार कास्ट की तो पार्ट वन में हम लोग को प्रिया गामरे देखने को मिली है, लेकिन इनका एक परसेंट का भी सीन देखने को नहीं मिला है भाई। तो पार्ट टू में देखने को मिलेगा। और पार्ट वन में हम लोग को कोमल रुथाला जो कि नई स्टार कास्ट हुई थी इसमें, ये देखने को मिली और इनका सीन भी मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। आगे मैं बताता हूँ और भी डिटेल में। और हम लोग को Annu mourya देखने को मिली और रानी परी और नेहा गुप्ता देखने को मिली है। लेकिन देखिए भाई, अब पार्ट वन में हम लोग को चार एपिसोड देखने को मिले, जो कि पहला एपिसोड है उसमें आपको जो नई स्टार कास्ट है कोमल रुथाला का सीन देखने को मिलेगा, जिसका सिर्फ क्लाइमेक्स मेरे को सही लगा भाई। जो बीच में था ना भाई, वो मेरे को काफ़ी ख़राब लगा भाई। क्लाइमेक्स दो तीन मिनट का था, वही सही लगा मेरे को। और दूसरा एपिसोड महा बेकार है भाई। रानी परी और नेहा गुप्ता को भाई कास्ट करके नहीं लो, सबसे बड़ी गलती की है भाई। सीन ही नहीं देखने को मिला है, थोड़ा भी जाकर देखिएगा दूसरा एपिसोड भाई, मेरे को काफ़ी ख़राब लगा दूसरा एपिसोड रानी परी नेहा गुप्ता वाला। और तीसरा में जो Annu mourya का सीन है भाई, वो थोड़ा सा सही लगा, क्लाइमेक्स भी सही था भाई। जब लास्ट में देखिएगा जब दीवार से चिपकी है भाई, वो वाला और ज़्यादा देखने को मिला रहता ना भाई, तो और मज़ा आ गया होता। और जो चौथा एपिसोड है भाई, वो मेरे को सारा एपिसोड से बेटर लगा, जो कि नई स्टार कास्ट है भाई, वो मेरे वो उसमें थी भाई, तो मेरे को वो वाला काफ़ी पसंद आया भाई। जो नई स्टार कास्ट है, उनके जो देवर रहता है और जो नदान वाला लड़का है भाई, उनके साथ सीन देखने को मिलता है भाई, मतलब ये वाला सबसे बेटर लगा। मैं चारों एपिसोड में एक नंबर पे एपिसोड को रखूँगा भाई। दोस्तों सीन भाई सिर्फ मेरे को नई स्टार कास्ट का ही अच्छा लगा, और जो बाकी लोग थे भाई उनका मेरे को काफ़ी मतलब इम्प्रूव मतलब इम्प्रेसिव नहीं लगा भाई, मतलब होता है कन्विंसिंग, मतलब भाई प्रिया गामरे को दिखाई नहीं गया है भाई, Annu mourya का हल्का फुल्का सीन था भाई। अब बात कर ले मैं स्टोरी का Pehredar season 5 को, तो यही स्टोरी है कि भाई देखिए इनकी चाची रहती हैं प्रिया गामरे, तो ये रिश्ता लेकर आती हैं Annu mourya के बेटे, वो जो बड़ा लड़का रहता है उनका जीवन, उनके लिए रिश्ता लेकर आती हैं वही कोमल रुथाला की। तो शादी तो हो जाता है सही से, लेकिन उनके बाद भाई उन लोग का गांव में रिवाज होता है कि पहला बच्चा उनका ससुर के हाथ से होगा भाई। तो ससुर तो कुछ कर नहीं पाते हैं, जो इस लड़की का ससुर मतलब जीवन के बाबूजी रहते हैं, उनसे कुछ होता नहीं है। तो भाई वो अपने दोस्त को कॉल करते हैं, दोस्त भाई इनका दीपक दत्त रहते हैं, दीपक दत्त आते हैं भाई। फिर आप, आप लोग जानते ही हैं क्या होगा भाई, अभी तो अभी तो बहू मानी नहीं है, लेकिन पार्ट टू में मनाया जाएगा, फिर आगे क्या होगा पार्ट टू में देखने को मिलेगा हम लोग को। लेकिन भाई देखिए सीन का लेवल भाई ना उतना, उतना अच्छा नहीं लगा भाई ऑडियंस को देखने में। आप अपनी राय दीजिएगा कि आपको कैसा लगा ये सीरीज भाई पार्ट वन देखकर, लेकिन पार्ट टू आने दीजिए, क्या पता पूरा मामला चेंज हो जाए। और लाइक कर दीजिएगा वीडियो को प्लीज़ मेरे भाई।